दोस्तों, इजराइल ने दमिश्क के अंदर ईरान के दूतावास पर हमला किया था, जिसमें अब तक तकरीबन 15 लोगों की मौत हो चुकी है। इस हमले के बाद ईरान की तरफ से अभी तक सिर्फ और सिर्फ धमकियां ही दी गई हैं। हर एक घंटे में किसी न किसी की तरफ से इजराइल को बड़ी से बड़ी धमकी दी जा रही है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन ईरान की तरफ से नहीं लिया गया है। ईरान अभी धमकियां ही दे रहा था कि इसी बीच ईरान के अंदर तीन आतंकवादी हमले हो चुके हैं। भारत के अंदर जब सहरी का वक्त था आज, उसी वक्त ईरान के तीन जगहों पर आतंकवादी हमले हुए हैं, जिसमें कई सारे पुलिस ऑफिसर मारे गए हैं। खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि जिन आतंकियों ने हमला किया था, कई सारे आतंकी भी मारे गए हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार ये तीनों हमले एक साथ हुए हैं। ईरान का जो चाबराहा है वहां पर और राश्क में ये तीनों हमले एक साथ हुए। चाबराहा में दो आईआरजीसी के सैन्य ठिकाने हैं, जहां पर बहुत सारे आईआरजीसी के हथियार रखे हुए हैं। वहीं रश्क में एक पुलिस स्टेशन पर तीनों हमले एक साथ हुए हैं। एक साथ हुए इन तीन आतंकी हमलों से ईरान दहल उठा है। अभी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन सामने नहीं आई है, लेकिन शुरुआती रिपोर्ट्स में यह कहा जा रहा है कि अभी तक तीन ईरानी सुरक्षा बलों की मौत की खबर कंफर्म हो चुकी है, लेकिन मरने वालों की संख्या और हो सकती है। तकरीबन चार आतंकियों को मार भी गिराया गया है। शुरुआती रिपोर्ट्स के मुताबिक दर्जनों आतंकवादियों ने एक साथ इन तीनों जगहों पर हमले किए हैं। आतंकी कोई एक दो नहीं थे, बल्कि बहुत सारे थे और एक साथ तीनों जगहों पर अटैक किया है। दो ठिकाने वो हैं जहां पर आईआरजीसी के हथियार डिपो हैं और एक पुलिस स्टेशन है। शुरुआती रिपोर्ट में यह बात सामने आ रही है कि इस हमले की जिम्मेदारी जैश अल अदल आतंकी संगठन ने ली है। जैश अल अदल संगठन का नाम आपने सुना ही होगा। अभी कुछ दिन पहले की ही तो बात है जब ईरान ने अपने देश से पाकिस्तान के बलूचिस्तान में जैश अल अदल संगठन के कई सारे ठिकानों पर डायरेक्ट मिसाइल अटैक किया था। उसी जैश अल अदल संगठन ने इन तीनों हमलों की जिम्मेदारी ली है। तो ईरान के ऊपर एक के बाद एक इस तरह के हमले हुए जा रहे हैं। यार ईरान का कुछ समझ नहीं आता है। ईरान ताकत तो बहुत दिखाता है दुनिया को, लेकिन ईरान अपने घर में ही इस तरह के हमलों को नहीं रोक पा रहा है। रात की ही रिपोर्ट में मैंने आपको खबर दी थी कि ईरान ने दो आईएसआईएस के आतंकियों को पकड़ा है, जो भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाकर अपने आप को ब्लास्ट करने वाले थे। गनीमत रही कि पकड़ गए, अगर नहीं पकड़े जाते तो कितने लोग कल ही मारे गए होते। अभी कुछ दिन पहले की ही तो बात है कि कब्रिस्तान के अंदर वो हमला हो गया था, उसमें भी बहुत सारे लोगों की मौत हो गई थी। तो ईरान क्या कर रहा है कुछ समझ नहीं आ रहा है, लेकिन धमकियां बहुत बड़ी बड़ी ईरान की तरफ से दी जा रही हैं। मैं आपको कल ही बता चुका हूं अमेरिका की सीआईए ने इजराइल को अलर्ट करते हुए कहा है कि ईरान 48 घंटे के अंदर अंदर कुछ बड़ा कर सकता है। ईरान के सारे मिसाइल बल अलर्ट मोड पर हैं और वो कभी भी कुछ भी कर सकता है, जिसके चलते हुए तेल अवीव के अंदर सभी लोगों को बम शेल्टर में छुपा दिया गया है। इजराइल ने तेल अवीव के अंदर अपने लोगों को बंकर के अंदर छिपाना शुरू कर दिया है। साथ ही साथ इजराइल की एयरफोर्स भी पूरी तरह से अलर्ट मोड पर आ गई है। एफ थर्टी फाइव लड़ाकू जेट को तैयार कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, ये जो एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान है, ये ईरान की हाइपरसोनिक मिसाइल के सामने कुछ नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी इजराइल ने अपनी सेना को अलर्ट मोड पर डाल दिया है। साथ ही साथ इजराइल ने अपने एरिया के जीपीएस को भी हाई लेवल पर जाम कर दिया है ताकि ईरान का हमला आसानी से ना हो पाए। लेकिन इजराइल भूल रहा है कि ईरान के पास रूसी ग्लोनास भी है, जिसका उपयोग करके इजराइल के जीपीएस सिस्टम को तहस नहस किया जा सकता है। ईरान के पास ताकत तो बहुत है, लेकिन क्या कहें, बस धमकियां अभी भी बड़ी बड़ी दी जा रही हैं। ईरान की आईआरजीसी के जनरल फहीम सफवी कहते हैं कि ये तो तय है कि ईरान इजराइल को ऐसी सजा देगा जिससे शासन को ईरानी दूतावास पर हुए आतंकी हमले के लिए पछताना होगा। इसके अलावा ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई ने रात फिर एक लंबा चौड़ा बयान अपने लोगों के सामने दिया है। उन्होंने कहा कि इजराइल की हार जारी रहेगी, इजराइल हार की तरफ बढ़ रहा है और ये जो हमले कर रहा है उल्टे सीधे, ये इसकी हार की वजह है। हताश हो चुका है इजराइल, इसी वजह से इस तरह के उल्टे सीधे हमले कर रहा है जो कि उसने सीरिया के अंदर हमारे ऊपर किया। इजराइल ने ये जो कुछ किया है इसमें बिल्कुल भी शक नहीं है कि अब इजराइल के मुंह पर एक तगड़ा तमाचा पड़ने वाला है। तो बातें तो बहुत बड़ी बड़ी की जा रही हैं ईरान की तरफ से, धमकियां भी बड़ी बड़ी दी जा रही हैं, लेकिन एक्शन नहीं हो रहा है और इसी बीच ईरान के अंदर खुद आतंकी हमले हो जाते हैं। अब इन आतंकी हमलों के पीछे कौन है? आईआरजीसी के हथियार डिपो पर हमले हुए हैं, तो हो सकता है कि एक बहुत लंबी चौड़ी साजिश यहां पर भी किसी ना किसी ने रची हो। फिलहाल अमेरिका को भी डर है कि ईरान हो सकता है कि मिडिल ईस्ट के अंदर हमारे ठिकानों पर भी हमले कर दे। अमेरिका का कहना है कि देखिए, जब भी इजराइल ईरान के ऊपर हमला करता है, हमेशा से इतिहास रहा है, जवाब में ईरान अमेरिका के ठिकानों को निशाना बनाता है। इसलिए अमेरिका ने भी अपने एयर डिफेंस सिस्टम को मिडिल ईस्ट में एक्टिव कर दिया है। फिलहाल अगर ईरान कुछ करता है तो मामला काफी बढ़ने वाला है मिडिल ईस्ट के अंदर, ये जंग और ज्यादा फैलने वाली है। दोस्तों, आपको खबर पता ही है, वर्ल्ड सेंट्रल किचन के लोगों को इजराइल की सेना ने गाजा के अंदर मार दिया। इजराइल अपने गुनाह को छुपाने के लिए कह रहा है कि वो धोखे से हो गया, अनजाने में हो गया, हम इसकी माफी मांगते हैं। लेकिन दोस्तों, वर्ल्ड सेंट्रल किचन के जो संस्थापक हैं जोस एंडर्स, रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि इजराइल ने धोखे से नहीं मारा है, बल्कि हमारी तीन कार जा रही थी, कार बाई कार उस पर हमला किया गया है। यही बात मैंने आपको कल भी बताई थी एक फोटो के जरिए।
तीन कारें थी, एक पर हमला हुआ उसके लोग बच गए, दूसरी पर हमला हुआ उसके लोग भी बच गए, उसके बाद तीसरी पर हमला किया जिसमें इतने सारे लोगों की मौत हो गई। ये मैंने कल आपको बताया था और आज यही बात वर्ल्ड सेंट्रल किचन के जो संस्थापक हैं उनकी तरफ से भी कही गई है। तो कह सकते हैं कि जानबूझकर ही उनको मारा गया है। दोस्तों, जहां एक तरफ ईरान इजराइल को हमले करने की धमकियां दे रहा है, तो वहीं इजराइल ने भी पलटकर ईरान को जवाब दिया है। इजराइल डिफेंस फोर्सेस का ये डिफेंस मिनिस्टर योब गैलेंट, इसने ईरान से कहा कि अगर आप हमारे ऊपर हमला करते हैं तो फिर आपको भी इसका भुगतान करना पड़ेगा। आप हमारे ऊपर हमला करेंगे उसका बदला हम आपसे जरूर लेंगे। और यह हकीकत है दोस्तों, इजराइल जो कहता है वो कर देता है, लेकिन जो और देश हैं वो सिर्फ बड़ी बड़ी धमकियां देकर ही चुप होकर बैठ जाते हैं। अगर ईरान इजराइल के ऊपर हमला करता है तो उसके जवाब में इजराइल ईरान के ऊपर कहीं ना कहीं हमला जरूर करेगा और बहुत जल्द करेगा। यही धमकी योब गैलेंट ने दी है। उसने कहा कि मिडिल ईस्ट के अंदर हमारे बहुत सारे दुश्मन हैं और हम बहुत सारे युद्ध में घिरे हुए हैं। हम हमले भी कर रहे हैं और अपने ऊपर हो रहे हमलों से बचाव भी कर रहे हैं। मिडिल ईस्ट के अंदर हम बहुत सारे युद्ध में घिरे हुए हैं, दुश्मन को हम कहीं पर भी मिडिल ईस्ट के अंदर मार सकते हैं। इस तरह की धमकी पलटकर इजराइल ने ईरान को भी दे दी है। फिलहाल ये जो आने वाले 48 घंटे हैं वाकई में ये काफ़ी टफ होने वाले हैं। एक दो दिन के अंदर या तो बहुत बड़ा बवाल मिडिल ईस्ट के अंदर होने वाला है या फिर ऐसे ही धमकीबाजी करके सभी लोग खामोशी के साथ बैठ जाएंगे। फिलहाल ईरान से आप लोगों को कितनी उम्मीदें हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।